अल्लही अल्ला किया करो, दुखना किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है, नाम उसी का लिया करो तकमीली फूड प्राडक्स प्राइविट लिमिटेड माले गाओं इंडिया हर्बल राइट लाए है, आपके लिए मर्दाना कुवात का लाज, वो भी जडि़ी बूट के दुवारा, इसके लाब आपके जिसम में किसी अगब दर्द हो, आप हमसे दवाई हासिल कर सकते हैं, देश भी देश में, इसकी स्क्रीन पर दिया के नमबर पर कॉंटेक्ट करें जोरों की पुरानी से पुरानी लाइलाज तकली, जैसे गुत्नों का दर्द, पीच और कमर का दर्द, कंदे गर्दन और पेरों में दर्द के लिए संधी प्लस, देशी शिफा लाएं हैं, मर्द और ओर्टों के तमाम गुपत्रों का इलाज, पहली खुराग मेरत अंग्य यो जलगां महराष्ट अंडिया में, मैं आपका मेजबान मुफ्ती मुहम्मद हारून नदवी, आईए इंटरनेशनल टौफाई नियूस, दुनिया की पांच बड़ी खास ऐहम ख़बरों पर नजर डालते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं अपील करूंगा कि जो साती नए हैं और अभी तक इस बेबाग सच्चे चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आप चाते हो कि आपको मुलक, भारत की और पूरी दुनिया की सही और सच्ची खबरें देखने और सुनने को मिलें तो पिर आप इस चैनल से जुड़ जाएए, सबस्क्राइब कर लीज़े हमारे इस काम करती है, बड़ा रुपिया पैसा खर्च होता है, अगर आप चाते हो कि ऐसे चैनल जो जल्म के और जालिम के खिलाफ बेबाग अंदाज में बोल रहे हैं, अगर आप चाते हो कि ऐसे चैनल मजबूत हों, बाकी रहें, आगे बढ़ें, तरकी करें तो प्लील आप चैनल की फाइननिशल हेल, माली तावल, माली मदद जरूर करें, स्क्रीम पर आप नज़र डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है, और अगर आप ऑनलाइन पैसा भीज़ कर मदद करना चाते हैं, तो गूगल पे, फोन पे और पेटे हैं, तीनों का एक की नंबर है, 9-6-3-7-5-4-1-7-8-6, अल्ला ने जो भी आपको ताकत दी है, उस एतिवार से हर दिन, या हफ़ते या महीने में एक बार ही सही, 200-500-000, जो आप मदद कर सकते हैं, पाबंदी से आप हर महीने मदद करें, और चैनल को मदबूत करें, हमारा इस नेक और सच्च काम में साथ दें, आई रादिन, पहली बड़ी खबर इस वक्त मेरी निगाहों के सामने कैलिफोर्निया से आ रही है, जहां कैलिफोर्निया के जंगलात में भयानक आग लगी हुई है, और इस आग की वज़ज़ से आसपास के पूरे इलाकों में, शिदत की गर्मी के लहरे हैं, करोड़ों अमरीकी गर्मी से जुलसने पर मजबूर हो गए है, और खबरे ये भी है कि ये जंगलात की आग बड़ी तेजी से पहल रही है, करोड़ों अमरीकी अवाम इन दिनों रिकार्ड दरज़े हरारत के सबफ शदीद गर्मी में जुलसने पर मजबूर हैं, जब और अफराद नकल मकानी पर मजबूर हो गए हैं, डॉन अखबार में शाय खबर रसा एजनसी एफपी के रिपोर्ट के मताबिक केलिफोर्निया के मौकमें जंगलात और फायर प्रोटेक्शन ने एक रिपोर्ट में कहा है, कि 17 हेलिकप्टर्स की मदद से 2000 से ज्यादा फाय के लिए तायूनात कर दिया गया है, जो जुमा को केलिफोर्निया में नेशनल पार्क के करीब लगी थी, ताहम इस आग के लगने के दो दिन बाद आग ने 14211 से ज्यादा रिपोर्ट कर राक कर दिया है, और अब तक इस पर 0% भी काबू नहीं पाया गया है, रिपोर्ट म में रुकावट बन रहे हैं, हकाम के तरफ से आग को तबाह को नकरार दिया गया है, जिसके नतीजे में राक के धेर जा बजा नजर आ रहे हैं, और गाड़ियां भी जल कर तबाह हो गई है, जब के इमला को भी शदीद नुकसान पहुँचा है, जहां हंगामी अमला, रहा आईशियों को निकालने और आग के रास्ते में आने वाली तामिरात की हिफाज़त के लिए काम कर रहा है, हाई राज़िस वक्त दूसरी बड़ी खबर आ रही है, मियानमार से, आप जानते हैं कि मियानमार में 2017 में किस तरह एहल एमान पर जल्म और सित्म के बहार तोड़े गए थे, 2017 में मैं जब हज को अर्फात के मैदान में तब वहां से मैंने एक वीडियो जारी करके पूरे आलम इसलाम से अपील की थी कि मियानमार में हो रहे, जल्म के खिलाफ जमूरी तरीके से जायस तरीके से आवाज भी उठाईए और मियानमार के एहल एमान मजलुमीं क वहां की वजीर आजम का क्या हाल है वो भी आपको मालुम है लेकिन अभी एक खबर आ रही है कि मैंनमार फौज ने साबिक रुकने असंबली समेट जी हाँ, साबिक रुकने असंबली विदायक समेट चार जमूरियत पसंद कारकुनों को सजाय मौत दे दी, मैंनमार की फौ का अमली तोर पर निफाद हुआ है, साबिक चानुन साब, मुसनिफ और समाजी कारकुन इन लोगों पर देशतगर्दी का इल्दान था, इन सदाओं का ऐलान जून में मैंनमार की फौज की जानब से किया गया था, जिस ते 2021 में जमूरी हुकमत का तख़ता उलड दिया था और इस फैसले की बैनल अक्वामी सते पर मजब्मत की गई थी, मैंनमार की फौज ने फरवरी सन 2021 में आंग सांग सूची जो वहां की लीडर थी, जिसके दोर भी एहल इमान पर जल्म अडाये गए, इसकी मुन्तखब हुकमत गिरादी थी, जिसके बाद मुलक में शुरू ह ने वाले इतजाजी मुदाहरों को सकती से कुचल दिया गया था, फौज की मुखालिफत में म्यानमार की पौलिटिकल पार्टीज ने नाम नहाद कौमी इत्याद के हुकमत का ऐलान किया था, लेकिन म्यानमार फौज अभ यू संजिए कि तमाम जालिमों से दीरे दीरे आयराज इस वक्त यमन से सनाओं से बड़ी ख़बर आ रही है, यमन में तूफानी बारिश हुई है, और शेलाब की सूरत अहाल बन चुकी है, और बताया जा रहा है कि इस तूफानी बारिश और सेलाब को सामने रखते हुए तकरिबरं 10 अफराद की मौत की खबरे आ रही है यमन में तूफानी बारिश के बास सेलावी सूरत अहाल पूरे इलातने में पैदा हो गई है यमन के रागदानी सना से मिली खबरों के मताबिक यमनी हुकाम ने बताया कि तूफानी बारिश और इसके बाइस पैदा, शुदा, सेलावी सूरत रहाल से मुक्तलिफ हादसात में चार बच्चों समेट दस अफराद अपनी जान गवा चुके है यमनी हुकाम का मज़ीद कहना है कि जा बहुक होने वालों में चारों बच्चे तीन मनजला अमारत के गिरने से मौत का शिकार हुए है इस खबर को दिखाने एक मकसद की यह भी है कि मदब के लिए हाथ भी भाय जाए और इनके लिए दौाएं भी की जाए आई रादिन दो जगा से फाइरिंग की खबर आ रही है एक अमरीका से और एक फिल्पाइन की रादानी मनीला से यहां अमरीका से खबर आ रही है कि अमरीका में फाइरिंग हुई जिसमें साथ लोग जबनी हुए है तीन के आहलत नाजूद बताई जा रही है यह वही अमरीका है जो पूरी दुनिया से आतंगवाद खटम करने के लिए तीसरा रूल अदा करता है और बीच में आता है और अमन लाने की बाते हैं करता है और तीन की आहलत अभी नाजूद बताई जा रही है यह वाक्या संडे को लास अंजलिस के जनूब में 32 किलो मिटर के फासले पर पेश आया है लास अंजलिस पोलिस ने इस बारे में कहा है कि फाइरिंग के यह वाक्या तीन बजे यह दो पहर तीन बचकर पचास मिनट पर पेश आया खैर दूसरा वाक्या फिल्पाइन के राट डानी मनीला से आ रहा है मनीला में एक यूनिवर्सिटी में फाइरिंग हुई है जी हाँ यूनिवर्सिटी में फाइरिंग हुई है ताहम इस वाके से मुतालिक मजीद इनकौरी जारी है अई राज़े ऐसे ही बड़ी खबर इस वक्त पड़ोसी मुलक पाकिस्तान से आ रही है जिहां हुकमरा इतिहाद ने परवेज इलाई की दर्खास पर फुल कोर्ट बनाने का डिमांड किया हमज़ शेबाज ने भी फुल कोर्ट बनाने की दर्खास सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी हमज़ शेबाज ने फुल कोर्ट बनाने की दर्खास सुप्रीम कोर्ट में दायर करते वे आर्टिकल 63-A की नजरे सानी की दर्खास ते भी साथ समात करने की इस्तिदा कर दी हमजा ने एलेक्शन कमीशन के खिलाफ मुनहरिफ अरकान की अपीले भी रोलिंग के इसके साथ सुनने की इस्तिदा करते हुए कहा कि मुनहरिफ अरकान के एलेक्शन कमीशन फैसले के खिलाफ अपीले जेरे इल्तिवा है डिप्टी स्पिकर दोस्त मुहम्मद की 22 जुलाई को दी गई रोलिंग दुरूस्त है इलेक्शन कमिशन ने मौनहरिफ अरकान के खिलाफ इमरान खान की जाने उसे जारी की गई हिदायात को तसलीम किया दर्खास में कहा गया कि सुप्रीम कोट में मौनहरिफ अरकान की अपीले मनजूर हो गई तो सूरत रहाल यकसर तबदील हो जाएंगी और 25 मौनहरिफ अरकान के निकाले गए ओट भी गिंती में शुमार होंगे वहीं पर खबर खबरे ये भी है कि इतिहादी जमातों के रहनुमाओं के हमरा पेस कानफरंस से खिताब करते वे बिलावल भुट्टू ने ये कहा कि ये नहीं हो सकता कि सिर्फ तीन शख्स ये फैसला करेंगे कि ये मुल्क जम्हुरी निजाम के तहट चलेगा और उन्होंने कहा कि निजाम के मताबिक चलेगा या किस मताबिक चलेगा ये फैसला तीन शख्सों के हाथ में नहीं है खैर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को लेकर अजीब औ गरीब खबरे आती रहती है जूरों की पुराणी से पुरानी लाईलाज तकली जैसे गुत्नो का दर्द, पीछ और कमर का दर्द, कंधे गरदन और पेरों में दर्द के लिए संधी पलस पलस एक संजीवनी बूती के तरह है या यू कहे कि एक स्थाई इलाज साबित हो चुका है लागों लोग इसे अपना चुके हैं और दर्द पर विजे प्राप्त कर चुके हैं जब हम निमेत रूप से संधी प्लस प्लस से मालिश करते हैं तो तवचा इसे तुरंट आफजर करके जूडों के सुक्षमतन अवस्ता में पहुचा देती है जिससे जूडों में ब्लट का सर्कूलेशन बढ़ जाता है और जूडों के मास पेश्यू में मजबूती आती है आंतरिक सूजन समाप्त हो जाती है जिससे दर्द में आराम तो मिलता ही है साथ साथ जूडों में नई शक्ती भी आती है झाल झाल